20 जुलाई 1969 ये वो दिन था जब इंसान ने चांद पर पहली बार कदम रखा था। इस मिशन का नाम था अपोलो 11, जिसमें 3 एस्ट्रोनॉट चांद पर लैंड करते हैं। लेकिन जहां एक तरफ वैज्ञानिक इस अचीवमेंट की खुशी मना रहे थे, वहीं कुछ लोग सोयूज 1 के साथ हुए इंसिडेंट को याद करते हैं, जिसे मानव इतिहास का पहला ऐसा मिशन माना गया था जिसमें कोई इंसान पहली बार अंतरिक्ष में गया था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो वापस नहीं आ पाया। लेकिन सवाल ये आता है कि ये आदमी आखिर था कौन, और जब इस बात का पहले से ही पता था कि ये आदमी कभी भी जिंदा वापस नहीं लौट पाएगा, फिर भी रशिया ने इसे चांद पर क्यों भेजा? क्या ये एक सुसाइड मिशन था या फिर बात कुछ और थी? आइए जानते हैं आज की वीडियो में।
Кажется, все неприятности. Идет на посадку. Открылся вытяжной парашют. Потом наступает молчание. А через некоторое
Vladimir Komarov Soviet Union की एयरफोर्स में एक बेहतरीन पायलट थे, जिनको सोयूज 1 मून मिशन के लिए चुना जाता है। ये दरअसल उस दौर की बात है जब सोवियत यूनियन और यूएसए में कोल्ड वॉर चल रहा था, यानी एक ऐसी लड़ाई जो किसी हथियार से नहीं बल्कि अपनी काबिलियत से और नए नए इन्वेंशन करके जीती जाती हो। और साथ में ये समय 1967 का था जब सोवियत यूनियन को बने 50 साल होने वाले थे। सोवियत यूनियन की सरकार इस अवसर को एक यादगार अवसर बनाना चाहती थी, इसलिए सोवियत यूनियन 2 स्पेसक्राफ्ट लॉन्च करता है, सोयूज 1 और सोयूज 2। सोयूज 1 में सवार थे Vladimir Komarov, जिनको अंतरिक्ष में जाकर सोयूज 2 में बैठकर धरती पर आना था। इस काम के लिए प्लानिंग तो काफी करी गई, लेकिन जिस स्पेसक्राफ्ट में बैठकर Vladimir Komarov को अंतरिक्ष में जाना था, उसे बनाने के लिए साइंटिस्टों को पर्याप्त समय नहीं मिल सका। इस चीज का क्या रिजल्ट होने वाला था, ये स्पेसक्राफ्ट को बनाने वाले साइंटिस्ट अच्छी तरह जानते थे, इसलिए वे सरकार को इस मिशन को रोकने के लिए एक लेटर भी लिखते हैं और साथ ही इस रॉकेट को बिना किसी आदमी को इसके अंदर बिठाए इसको लॉन्च करने की सलाह देते हैं। लेकिन सोवियत यूनियन की सरकार इस बात को नजरअंदाज कर देती है और इस मिशन को तय समय पर लॉन्च करने पर जोर दिया जाता है। और आखिरकार वो दिन भी आ ही गया जब Vladimir Komarov अपने दोस्तों को और अपने साथियों को अंतिम अलविदा कहते हैं, क्योंकि इन्हें इस बात का अच्छे तरीके से पता था कि अगर वे इस मिशन में अंतरिक्ष में जाते हैं तो वे कभी भी धरती पर वापस नहीं लौट पाएंगे। लेकिन साथ में उन्हें ये बात भी पता थी कि अगर वे इस मिशन के लिए अंतरिक्ष में नहीं जाएंगे तो उनकी जगह पर उनके दोस्त यूरी गैगरिन को वहां भेज दिया जाएगा। यानी इन दोनों साइंटिस्टों में से एक आदमी का जाना तो तय था और वहां पर मरना भी। इसलिए व्लादिमीर कोमरोव अपने दोस्त यूरी गैगरिन को वहां पर ना भेजकर खुद ही जाने का डिसीजन लेते हैं। फाइनली 23 अप्रैल 1967 को सोयूज 1 अंतरिक्ष के लिए उड़ान भरता है। लॉन्च की कुछ देर बाद तक सब कुछ सही चल रहा था, लेकिन जब व्लादिमीर कोमरोव स्पेसक्राफ्ट से ऑर्बिटर को अलग करने की कोशिश करते हैं तब उनके सामने कुछ दिक्कतें आती हैं। हालांकि वे जैसे तैसे ऑर्बिटर को स्पेसक्राफ्ट से अलग तो कर लेते हैं, लेकिन अलग होने के बाद ऑर्बिटर चांद की तरफ ना जाकर धरती की तरफ वापस आने लगता है। व्लादिमीर इस काम को रोकने के लिए काफी कोशिशें करते हैं, लेकिन वे इसे नहीं रोक पाते और इसके कुछ ही देर बाद ऑर्बिटर धरती के एटमॉस्फेयर में एंट्री करने लगता है। व्लादिमीर सेफ लैंडिंग के लिए इमरजेंसी पैराशूट खोलने की कोशिश करते हैं, लेकिन पैराशूट भी नहीं खुल पाया और पृथ्वी के एटमॉस्फेयर में एंट्री लेते ही ऑर्बिटर आग पकड़ लेता है और देखते ही देखते जलकर राख हो जाता है। इस घटना में एस्ट्रोनॉट व्लादिमीर कोमरोव भी जलकर मारे जाते हैं और क्रैश साइट से उनकी जली हुई ये बॉडी मिलती है। और इसी आग में ही सोवियत यूनियन का चांद पर सबसे पहले पहुंचने का सपना भी जलकर राख हो जाता है। और इसके 2 साल बाद 1969 में अमेरिका पहला ऐसा देश बनता है जिसने चांद पर सफल लैंडिंग करी। दोस्तों, ये थी कहानी एक ऐसे एस्ट्रोनॉट की जो दो देशों में चल रहे स्पेस रेस की वजह से मारे गए। दोस्तों, आपका क्या ओपिनियन है? क्या व्लादिमीर कोमरोव ने यूरी गैगरिन की जगह पर खुद जाकर सही किया या फिर गलत? अपना जवाब नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। और अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को नीचे SUBSCRIBE जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।